Hello everybody and welcome to GoHash Gurbaga नामुम्किन काम को मुम्किन कर दिखा है United Hospital ने जहाँ पर एक पेशेंट की हम बात करें तो उसका नाम है गंगाधर इसके उपर एक brutal assault हुआ था इसके बचने के chances बिलकुल नामुम्किन थे बचने का मुमीट नहीं था इसका बचने का मुमीट नहीं था ऐसा पेशेंट को United Hospital वाले यतना हाल और करके बचा है ना मेरे को लगता है भगवानी यहाँ United Hospital में आके इसको बचा हुआ है एक तरफ चहरे का पूरा हिसा, नाख का हिसा, आँक का हिसा, पूरे का पूरा एक flap के तौर पर निकल चुका था ऐसे में पेशेंट को इमिडिटली इंटर्विन किया गया और उसे इंटेंसिविस ने देखा और कई सारे दिनों तक सरजरीज और कई सारे दिनों तर ट्रीटमेंट चलते रहे जान बचाना एक अलग चीज है, उसके बाद उसे वापस नॉर्मल लाइफ पर लेकर आना ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है और United Hospital टीम में ये कर दिखा है डॉक्रम सिदर अड़ी के जिरे निगरानी के अंदर ये सारे मामले चेली जान पर सभी टॉप डॉक्टर्स, सुपर स्पेशलिटी, डॉक्टर्स, इंटेंसिविस्ट, सब लोगों ने मिलकर गंगधर की जान बचाई जहां आप इतने ब्रूटल असॉल्ड के बाद भी शक्स की जान बच जारी है और वो वापस नॉर्मल लाइफ रिस्यूम कर सक रहा है आज इतने इस मोखे पर गंगधर के फैमिली मेंबर्स का और डॉक्टर वीना मैडम का क्या केमा है जो विक्रम शिद्र अडिबोल के जो वोनर जो है उनका रूप में जो हैं पर डाक्टर लोग काम करते हैं उनका रूप में भगवान उपर से आके इनटेट हास्पिटल में इसको ठीक हो ठीक किया है अभी बच्चा बोलके मैं इस वास से बोल सकता हूं सा 11 एपरिल 2022 को एमर्जनसी रूम इनटेट हास्पिटल में एक पेशेंट आया था 33 रोड पेशेंट था हूं बहुत ही सीरियस कंडिशन में पेशेंट को लेके आया गाया था इधार अमारे हास्पिटल को उसका फेस कंप्लीटली इंजूर हुआ था अल्मस्ट डिस्फिगर स्थिगर में पेशेंट हो के पेशेंट वाज वेरी मच इनप करने का था इमेडिएट तो पेशेंट को इमेडेट में इंप्लीन सिप्पिलाइस कर के दुए पेशेंट को फिर बाद में टीम ऑफ डॉक्तर्स सूपर-स्पेशलिस पेशेंट को अ're डोक्र शफित्यों WhatsApp अफ्टमोलोजिस्ट and most of other doctors attended the patient and it was decided that patient को surgery needed है not in a single setting but in a multiple setting given the severity of the patient patient का severity देखके हमको ये decide करना पड़ा कि patient को multiple settings में patient को operation करना पड़ेगा तो इस हिसाफ से patient के attender से हम बात करें उनको convince करें patient का condition को हम explain करें तो patient agree हुए once patient stabilized होने के बाद 12th April को patient को OT में लिया गया और multiple facial fractures थे OMS fractures थे तो उन सबको पहले Dr. उड़ुपी कृष्णा जोशी ने OT करके फिर next facial injury जो भी disfigurement था ear lobe avulsion हुआ था nose completely displacement हुआ था ये सबको अम Dr. पवन पाटिल फिर अटेंड करें next eye lid injury मैंने operate किया फिर कुछ दिनों के बाद patient ICU में रहा था ventilator support पे था patient patient almost hospital stay around 38 days है patient का उसमें around 12 days patient ICU में था patient with the ventilator support then now उसके बाद में patient का थोड़ा wound infection वा दो-तीन दिन के बाद around eyes and around the cheek because the wound was so severe in spite of all good treatment patient developed some sort of थोड़ा बहुत infection हुआ था तो patient को re-surgery किया गया 22nd April को फिर उसके बाद में CT किया गया तो patient का facial contour है पहले जैसा almost near normal आ गया था patient को फिर treatment करें general ward में रखे patient का family support भी बहुत अच्छा था और patient का willpower भी बहुत अच्छा था तो patient बहुत अच्छी तरह से रिकार हुआ आज हम patient को discharge कर रहे है तो टीम वर्क टीम वर्क बहुत सारे doctors इसमें involved है पूरे hospital staff involved है patient recovery में तो पहले intensivist देखे उसके बाद में ENT surgeon हुआ के patient का earway secure करें first day on the day of admission फिर patient जब stabilized हुआ his head injury part was taken care by Dr. Vinay Sagar Sharma in neurosurgery part that was done without any surgical intervention patient को stabilize करने के बाद next day 12th को जैसे मैंने पहले बोला की patient को अलग-अलग department के doctors attend करे patient को पहले OMF surgery that maxillofacial yob face के bone displacement होय थे उनका surgery किया गया फिर उसके बाद में Dr. Bhavan Patil वो operate करे patient को उनका nose, ear और cheek जो आपे भी disfigurement होय था वो सब replace आपस normal किया गया था अपने team को जा करा चाहेंगे मड़म इतना critical case आप लोह ने सब मिलकर solve किया और क्या जा रहे It's a really a great achievement for our team a very good effort done by our team and it's always a moment of pride for us because patient जब भी आते है ऐसे condition में अगर patient ऐसे चल के वापस जा रहे ये तो पूरा credit हमारे doctors को ही जाता है तो ये बहुत अच्छे feeling है जब patient आया था तो right eye almost normal धिका लेकिन left eye कुछ भी traceable नहीं था इसे लगा था कि वो eye निकल गया है लेकिन ऐसा नहीं हुआ था right eye ही in fact severely injured हुआ है internal injury हुआ है तो उनका right eye में vision कम है अभी left eye में vision restore किया गया है उसमें almost normal vision है तो patient अभी 70% तक उनका vision almost normal है patient can continue with his routine work and he has got a very good vision in left eye right now मेडम आपने इतना tough case solve के आपको कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है patient को vision ही अच्छा सब कुछ है तो patient देखके अपने आप कुछ काम कर रहा है तो यह बहुत ही अच्छा feeling है तो अच्छा लग रहा है patient हम पूरा कोशिश करेंगे जो भी patient critical cases में यहाँ पर आएंगे हम patient को बचाने का हम पूरा कोशिश करेंगे क्योंकि हमारे पास जो infrastructure team है तो हमेशा एक कोशिश रहेगा कि patient आपके अच्छे होंगे अच्छा करेंगे